हर जगा का एक कहानी होता है, एक अलग सा खुश्बू होता है, जो पता लगता है वहाँ के सुभा से, पता लगता है वहाँ के लोगों से. किन्नौर और स्पिती सिरीज के एपिसोड फोर में हम जा रहे हैं, इंडिया का आखरी विलिज, छिटकुल. पिछले एपिसोड में सांगला पहुँचके, मैंने लाइफ में पहली बार डांस किया एक किन्नौरी वेडिंग में, और यहां से निकलके मेरा आज का डेस्टिनेशन है, बसका रिवर के किनारे बसा एक छोटा सा गाओ, छिटकुल. Good morning, today is the fourth day and we are going from Shangla to towards छिटकुल today and at छिटकुल we'll be staying in tents today in the Baspa river camp and while on the way we have now stood at a point where we are getting a very good view of the entire place, on the opposite side of that mountain there is a very narrow waterfall that is coming from a long way from the top so we are standing here for the view, let me show you On the way to छिटकुल from Shangla, we have stopped in front of a waterfall which is just behind me and people are busy clicking photographs and the speed of this waterfall is really high, I don't know if my voice is audible and if you can hear the waterfall behind me, I'll try to go to the top and take some good shots You सांगना से चिटकुल का डिस्टिंस है सिर्फ 20 किलोमेटर और पहुंचने में सिर्फ 2 ही घंटा लगता है यहां पे करीब 20 टेंस है और टेंस का चार्ज इस अराउंड 3,000 रुपीज पर तेंट हर एक टेंट में एक रूम है एक वाश्रूम अटाच्च्ट है और साथ में एक पौड चेरिया भी है जहां पे बैट के आप बहार का फुल व्यू एंजॉइ कर सकते हो नाओ लेट में टेक यू इंसाइड तो शो की अकुमोडेशन यहां का कैसा है तेंट काफी स्पेशियस है अंदर एक बरा सा बैड है विच इनफ पौर एवन थ्री पीपल और नीचे एक और छोटा सा बैड दिया हुआ है जस्ट इन केस देर इस समवन एक्स्टा टूस्ट अजसे चेक बार से यहां टो ञाओ टोटा टूस्ट एक अटो बड़ीशन पूएल एक प्शार एक पूर सीज़ आपन सा बीच इन पूर नहींमर देक खाना पिर दित विए अटू बड़ीशन बड़ीशन ओड़ीशन अनर दिए का तो फिए इस बीच आट शेंपर देस चूह अंधे राही जा राखता, अपर देज़ चाहीर, मत देह जालागी है एक जाए रगए भाया किसी घट sih कि थालागी है लेक भी चूह यह अज़िक्टीड़ में को भी बाहें है या लिए पार रिवर और या इन देख और मांट रेंगे हैं और अब इस चलिए में इस इरादा लेके निकली थी कि मुझे इंडिया का लास्ट पॉइंट तक जाना है जहां तक हमेश जाने का परमिशन है बट Google Maps चेक करने के बाद I saw कि वहाँ पे तो location दिखा ही नहीं रहा है and also there was nobody around to ask for it so इसलिए I just took a random road in the direction of the border ये तो पता था कि कौन सा direction में जाना है पर ये नहीं पता था कि कितना दूर जाना है Thankfully enough around 2 km चलने के बाद हमें रास्ते में एक इनसान दिख गया जिसे हम पूछ सकते थे कि कौन सा रास्ता से जाना है अब आपने घर मकान बनागी है सब आपने अपना आई और ऐसे पथर पी लेके जाते हो किसे करते हो मतलब घर जो बनाओगे वह पथर बाला होगा या क्या होगा पथर यह ही पिसा को अपने गरों के नदी के पथर है नहीं को आप लिए गराश्टे कर भी अच्छा और अपका तहां पे बनाओगे घर वो गाओं के अंदर यह गाओं के अंदर just look at the colors of the rocks here they are of so many different colors I can see purple for example this rock here is purple in color I can see blue I can see pink see this is a pink rock and this is looking amazing it's filled with colorful rocks all over see there's brown there's green again pink yellow purple blue wow चिटकोई गाओं का जान और शान है यह बेहत सुन्दर नदी बस्पा और यह एरिया को बस्पा वाली भी पोला जाता है इस पॉइंट पे आते आते नदी का बहाव बहुत ही तेज हो गया पूचताच करने पे पता चला कि मैं जिस रास्ते में आई हूँ यह अक्चली गलत रोड है उपर वाला रोड लेना चाहिए था और यहां से वहां जाने का अभी कोई डायरेक्ट रोट नहीं है इस फस्ति क्रप्राइ त्रव sil करुए अटराइ बहुत कर से वहां ऺलत 은जी कर चूछ में गलत den था चक्चत कर बहुत है तो गया झालिः जो रुत कर अचलोड यह प्लास्तिक था रोड नाते दोड्ड त्लिब नचतिया चाहता है इस ब that wires we just held on to the wires, road we should have taken the this one but we took the lower one so we had to do this. Over there at the end the final camp of our army is visible and we'll be going there, finally this is the last camp of India and 500 meters from here is the last India's checkpost, not actually the last but last for us and then 80 km after that I think you're going is another check post and after that there is China so now I see a warning sign without permission do not enter this area after this point and this is the last camp and there is a waterfall running down and back there I can see the camp I'll try to go as far as I can till I reach the check post unless someone stops me in the middle so I'll try to reach there so this is the last point of India my friends the Nagasti check post and down there is the army camp we just spoke to two of these army men and we had a very hearty chat with them but we cannot take photos of them when they are in their uniform neither can we take videos and they actually showed us how the situation is during winters and actually they also showed us a photograph of the actual China border that is around 80 kilometers from here and there are two more check posts beyond this check post which we are not allowed to go and those are 50 kilometers apart from here and electricity is there up to the next check post but the last check post there is no electricity so yeah we had a very good discussion and there are also these people I think I'll be asking them for a lift to get back because we have already walked a very long way from our campsite this check post was around 5 to 6 kilometers distance we had already walked that entire distance and now I have been in this truck and I have reached the actual village of Chitkul entering the actual Chitkul village there is a fort here in Chitkul which is probably closed now and also there is a temple called the Mati Devi temple not sure if it's open Chitkul ka yeh fort hamesha bandhi rahta hai except for the few months of winter now people stay in the cold where they come from you get into the mud just go to the mud oh it becomes mud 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 what is there too what is there too water gets how do you drink we don't think what is the mud heard from the moon its 56th we are too 56th we are too 56th oh how does it feel so good what is your name what is it Tulsi Ram Negi oh wow so you get all of the Russian fashion you get all of the people yes totally get all of the तो मेरिकल के लिए टाट्टूद है रहा है यहाँ बाल एक तो फूट बड़ाते हैं अब कितना तेमपराचर हो जाता है यहां पर तेमपरिचर एपर बनेगे श्तीश सूरता है तो यह भी बता दीजे चिटकुल का नाम चिटकुल क्यों है? आप यहादा नाम चिटकुल का नाम चिटकुल क्यों है? परेले पूरा मुठी थोड़ा शक्ता है उसको आम लग चिट मेटन गोलते हैं चिटकुल बहुती छोटा सा एक गाउं है और यहाँ के लोगों के लिए सबसे इंपोर्टन जगा इस गाउं का है ये दमाथी डेजी टेंपल और अभी शाम के टाइम यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं ये मंदिर करीब 500 साल पुराना है के लिए मैं आपका यहाँ हाँ हाँ So, finally returning after a very adventurous walk around चिटकुल Another note is, today my camera, the actual camera that I used to film fell into water while I was at the waterfall before reaching चिटकुल So, after that I am using my mobile to film so you can see a bit of shakiness I hope my camera is up and back by today and I really really pray that it's not completely spoilt So, if that is there then from the next episode onwards from tomorrow onwards you will get back to having better footages It's 7 o'clock now and before the sun sets I'll be heading to that bridge and trying to cross over to the other side of the river to check the view Let's take it slow Where you go I go too And if you hit the bottom I'm going down with you Let's take it slow Who cares where we gotta be You know you'll have a good time wherever you're with me Let's take it Let's take it If you leave the window Let's take it slow You don't come down with me Let's take it slow Up the window I'm looking down with you Let's take it slow You know what I'm searching for in the middle of your life